अब हालात अगर सही रहता तो 28 तारीक को इस सनिवार अभिवार को हम IBPS क्लर्क प्रिलिम्स की एनेलिसिस करते हुए न आप सभी के सामने नजर आते लेकिन जिस हिसाब से अभी अगर देखें एंग्जाइटी काफ़ी बड़ी हुई है अब उसका रिपोर्ट शायद अभी तक आया नहीं है लोग continuously phone किये जा रहे हैं IBPS को customer executive जो वहाँ पे बैठ है और उनको जो सवाल पूछा जा रहा है उनका जवाब वही है कि keep in touch with the website शायद उनके पास भी वह जवाब नहीं है तो जब भी कोई ऐसा चीज आता है तो definitely उस पे हम video बनाएंगे लेकिन मैं आप से को बताना चाहता हूँ दोस्तों कि ये शायद हम उस पड़ाब में हैं कि हम expect करें कि IBPS PO की notification आ जाए IPS कलर का तो पता नहीं क्योंकि जब notification आना था तो वह आतो गया लेकिन उसके बाद committee बनी उसके बाद क्या report आया है उसके बाद IBPS क्या decide करता है उसके बाद फिर जो आधा आपकी process complete हुई है आपकी application form की फिर आधा और लोगों का जो है वो apply करना है तो बहुत सार ऐसे process है जो शायद और थोड़ा लंबा कहीं सकता है लेकिन ये है पका है कि ये notification cancel नहीं है ये उस committee की जवाब का इंदिजार है और उसका decision का इंदिजार है लेकिन पता नहीं हम सोच रहे हैं IBPS कलर का और पता चल जाए कि IBPS PO का notification आ जाता है तो बहुत बड़ी बात हो सकती है तो खेर आप मुझे follow कर सकते हैं Instagram पर टेलिग्राम पर बिल्कुल follow करें क्योंकि आप काफी महनत कर रहे हैं आप लोग के लिए और ऐसी वीडियोज देखने के लिए आपको इस चैन को सब्सक्राइब करना पड़ेगा मिलते नेक्ट वाले वीडियो पर तब तक ले जहीन जभारत शबाखेर लभी और अपने शेयत के बिल्कुल ध्यान रखेगा आप हमारे टेस्स सीरीज को भी खरी सकते हैं लिंक जो है आपको डेस्क्रिशन बॉक्स मिल जाएगा पर ते नेक्ट वाले वीडियो पर तब तक ले जहीन जभारत शबाखेर लभी और अपने शेयत के बिल्कुल ध्यान रखेगा नमस्कार